नमस्ते, सुस्वागतम, वेलकम टू माय चैनल. आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज जो मैं वीडियो बनाने जा रही हूँ ये एक अवेयरनेस वीडियो है। इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि किसी भी बच्चे के साथ फिर से ऐसा ना हो। ये जो स्टोरी है ये मेरे अपने ही घर के बच्चे प्रियम के बारे में है, जिसके नाम पर ये चैनल है। दो महीना पहले उसके कान के पीछे एक छोटा सा गिल्ट हो गया था। गिल्ट मतलब छोटा सा बॉल जैसा। तो फिर क्या हुआ, हम लोग डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने कहा कि ये आजकल बहुत सारे बच्चों को हो रहा है, अभी हम लोग इसका दवाई नहीं दे सकते, इसको चौदह दिन के ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा। मगर आप लोग चिंता मत कीजिएगा, ये चौदह दिन के अंदर उसको हल्का हल्का माइल्ड फीवर रहेगा और ये आज बहुत सारे बच्चों को हो रहा है आजकल। तो हम लोगों ने सोचा कि छोटे से ही हम लोग ये डॉक्टर को दिखा रहे हैं बाबू को, अब इनका बात हम लोग कैसे काटें। तो हम लोग बोले कि ठीक है चलो चौदह दिन के ऑब्जर्वेशन में रख देते हैं। वो चौदह दिन में बाबू को हमेशा ही फीवर रहता था, हमेशा वो धीरे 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 बहुत ही ज़्यादा सुस्त रहने लगा, अजीब सी उसको बीमारी होने लगी अंदर अंदर। मगर ऐसा है कि वो सिर्फ दो साल पाँच महीना का था उस वक्त, तो वो बोल नहीं पाता था कि उसको क्या प्रॉब्लम है। धीरे धीरे क्या होने लगा कि उसके शरीर का कलर चेंज होने लगा। बच्चों लोग का होठ जैसे पिंक होता है, रेड होता है, उसका पेल होने लगा, अजीब सा येलो होने लगा, फिर सादा हो गया। फिर उसके बाद उसके शरीर का कलर भी पूरी की पूरी तरीके से वाइट में बदलने लगा। ये वाला जो गिल्टी था ये बढ़ते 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 यहाँ पे भी होने लगा। उसके बाद उसको हॉस्पिटल जिस दिन हम लोगों ने पहुँचाया 25 नवंबर को, उसके दो तीन दिन पहले हम लोगों ने देखा कि उसके शरीर के हर एक एक पार्ट्स में ब्लड क्लॉटिंग हो रहा है, मतलब खून जम रहा है। हम लोग यही सोचते थे कि चलो बच्चा है, कहीं गिर जाता है, खेलता है, कूदता है, गिर जाने की वजह से चोट लग रही है, मगर वो बीमारी की वजह से ही उसे वो चोट लग रही थी। तो फिर हम एक बार क्या हुआ ना, यहाँ यहाँ पे पूरा ब्लड क्लॉटिंग हो गया, ये जगह की जो नसें हैं ना वो पूरी ग्रीन हो गई। फिर एक दिन मैं फ्राइडे नाइट को मैं उसको खाना खिला रही थी तो अचानक से उसके मसूड़ों से खून निकलने लगा, नर्व से खून निकलने लगा, नाक से। तो इसका मतलब सब लोगों ने ये कहा, घर में हमारे इंडियन कल्चर में ऐसा होता है ना कि बच्चे को कुछ भी हो जाए हम लोग पहले सोचते हैं कि इसको नज़र लग गया है, उसके बाद आती है कोई भी बीमारी। तो सब लोगों ने कहा कि शायद उसको डेंगू हो गया है, जिसके वजह से इसका प्लेटलेट कम हो गया है, इसके नर्व्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गए हैं, इसीलिए यहाँ पर उसको खून निकलना स्टार्ट हो गया है। तो हम लोगों ने कहा ठीक है, एक काम करते हैं, डॉक्टर को कॉल करते हैं, देखते हैं, उनसे पूछते हैं क्या बात है। डॉक्टर को हम लोगों ने जब कॉल किया, डॉक्टर ने कहा कि मैं सैटरडे नहीं बैठता हूँ, मैं संडे बैठूँगा, आप लोग एक काम कीजिए, उसको कैलपोल दे के उसको रोक के रखिए उसकी बीमारी को, हम लोग जब संडे आएंगे तब उसको देखेंगे क्या ट्रीटमेंट कराना है।
हम लोग बहुत टेंशन में थे कि अचानक से बच्चे को हो गया रहा है, क्योंकि पहले वो जितना ही ज़्यादा चंचल था, धीरे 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 वो बहुत ही ज़्यादा सुस्त रहने लगा था। वो कुछ बोलता नहीं था, उसका पेट हमेशा फूला हुआ सा रहता था। अजीब सी बीमारी, लोगों ने सोचा कि शायद उसको जॉन्डिस भी हो सकता है। तो फिर हम लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम लोग सैटरडे को एक उसका डेंगू टेस्ट करवाएँ। सैटरडे को जब हम लोग डेंगू टेस्ट करवाने के लिए गए, तब मेरे घर वालों के दिमाग में आया कि नहीं, पहले अगर वो डॉक्टर बैठा नहीं है तो कोई और बच्चों की डॉक्टर को दिखाते हैं और उसके बाद कंफर्म करते हैं कि इसको क्या हो गया है। तो कोलकाता में मारवाड़ी हॉस्पिटल में हम लोग उसको लेकर गए। रोशनजीत घोष नाम है वो डॉक्टर का। वो डॉक्टर इतने अच्छे थे, इतने अच्छे कि उसने बाबू को देखकर ही बोल दिया उसके सारे सिम्टम्स को कि ये जितने भी सिम्टम्स होते हैं ना, ऐसे ये ब्लड कैंसर के होते हैं। आप अभी के अभी अपोलो हॉस्पिटल में लेकर जाइए इसको और इसका इलाज शुरू कीजिए। तो फिर उसके बाद क्या हुआ, हम लोगों ने सोचा कि चलो जल्दी से अब दूसरे डॉक्टर के पास लेके जाते हैं। जाते ही जाते उसको रास्ता में ही उसकी साँसें रुकने लगी, उसका ब्रीदिंग स्लो होने लगा और वो बेहोश हो गया। फिर हम लोग एक पास का हॉस्पिटल है आरजी कर हॉस्पिटल, हम लोग वहाँ पे लेकर गए। वहाँ पे लेके जाने के बाद उसका हेमोग्लोबिन, प्लेटलेट्स, प्लाज्मा सब कुछ टेस्ट हुआ। उसके बाद डॉक्टर ने ये बोला, वहाँ के डॉक्टर ने, कि जहाँ पर हेमोग्लोबिन सबका बारह होना चाहिए और बाबू का दो था, जहाँ पे प्लेटलेट्स ढाई लाख होना चाहिए उसका छः हज़ार था। मतलब अंदर ही अंदर इतना बीमार होने लगा था वो कि उन लोगों ने कहा कि आप लोगों ने बहुत देर कर दी है आने में और इसका इलाज तो आरजी कर में हो भी नहीं सकता, इसको टाटा मेडिकल लेके जाना पड़ेगा। और सैटरडे संडे कहीं एडमिशन हो नहीं सकता है, तो हम लोग को पूरा दो दिन वहीं वेट करना पड़ा। डॉक्टर ने उस पूरे दो दिन में उसको प्लाज्मा चढ़ाया, ब्लड चढ़ाया, बोला कि इसका स्टेबल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अभी इसको लेकर ऐसे नहीं जा सकते हम लोग कहीं पर भी। उसके बाद मंडे को हम लोगों ने सुबह छः बजे से लाइन लगाते लगाते शाम को छः बजे टाटा मेडिकल में हम लोग को फाइनली बेड मिला और बाबू को हम लोगों ने एडमिट किया। उसके बाद ढेर सारा ब्लड टेस्ट, उसके बाद बोन मैरो टेस्ट हुआ, तो उसके बाद पता चला कि हाँ उसको ब्लड कैंसर ही है। तो ये अवेयरनेस वीडियो मैंने इसलिए बनाया है कि अगर आपके बच्चे को या आपके रिलेटिव को, भगवान ना करे कि किसी को भी ऐसा दिन देखना पड़े, क्योंकि बता रही हूँ मैं, हम लोगों का जैसा लगा था कि पैर के नीचे से धरती ही खिसक गई है। इतना बुरा दिन, इससे बुरा दिन और कुछ हो भी नहीं सकता। वीडियो बनाने का मैं दो महीना पहले से सोच रही हूँ, मगर बनाते बनाते अभी मुझे मौका मिला है, क्योंकि शुरू शुरू में इतने हॉस्पिटल के चक्कर होते हैं, इतना इलाज होता है और इतना ज़्यादा माइंड डिस्टर्ब रहता है, ना ही खाना खाने में अच्छा लगता है, ना ही काम करने में, समझ ही नहीं आता है कि ज़िंदगी कहाँ जा रही है। वो भी एक छोटे बच्चे को, कोई बड़े बुज़ुर्ग को हो तो आदमी अपने आप को कंट्रोल भी कर ले, छोटे बच्चे को जब ऐसे होता है तो कितना दुख होता है ये मैं आपको बता नहीं सकती। जितने भी माँ बाप यहाँ पर हैं ना, वो मेरे दुख को पूरे के पूरे अच्छे से समझ पा रहे होंगे।
इसीलिए मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि अगर आपके बच्चे को कभी भी कोई भी बीमारी ऐसी होती है ना, या कोई भी आपको ऐसा लक्षण दिख रहा है जो अनयूजुअल है, बच्चा पहले हंसता खेलता अचानक से शांत होने लगा है, कुछ बोल नहीं रहा है, बात नहीं कर रहा है, या तो बहुत ज़्यादा रो रहा है, या एक ही वर्ड को वो कंटिन्यूसली बोलते जा रहा है। जैसे प्रियम के केस में वो मम्मी पापा मम्मी पापा पूरा दिन यही बोलता रहता था। हम लोग तो सुन सुन के इरिटेट हो गए थे कि हो क्या गया है बच्चे को। तो इसीलिए जब उसके मन में तकलीफ़ होती है ना बच्चे के शरीर में, तो वो एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, मगर वो कुछ रो के या कुछ और बोलकर अपने प्रॉब्लम्स को एक्सप्रेस करने की कोशिश करता है। इसीलिए आप अपने से डॉक्टर ना बने, उसको किसी ना किसी अच्छे डॉक्टर के पास लेके ज़रूर दिखाएँ। पैसे का मोह मत रखिए, पैसा तो बाद में भी आ जाएगा, मगर आपका बच्चा सिर्फ एक ही है और अनमोल है, उससे बड़ा कोई भी नहीं है। अब रहा बात टाटा मेडिकल का बात, तो टाटा मेडिकल में हम लोग जब गए तो वहाँ पे बोन मैरो टेस्ट हुआ। टाटा मेडिकल सच में एक बहुत ही एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट है, बहुत ही ज़्यादा, मगर एक बात है यहाँ पे यहाँ पे हम लोग को पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है। मतलब यहाँ पे बच्चा जो है रिकवर हो रहा है और यहाँ पे बहुत लोगों को रिकवर होते मैंने देखा है। मेरे बहुत सारे कलीग्स के बच्चे भी थे जो कि यहाँ पे ठीक हुए हैं। उसका ये सिम्टम है, देखिए टाटा मेडिकल का ये बात है कि दो तरीके के वहाँ पे एडमिशन्स होते हैं, एक जनरल होता है और एक प्राइवेट होता है। जनरल में जिन लोगों का मेडिकल इंश्योरेंस नहीं है कहीं से भी बाहर से, उन लोग जनरल वार्ड में जमा कर सकते हैं। इसमें क्या प्रॉब्लम होगा कि आपको कहीं से भी अगर बाई चांस अगर ऑफिस से आपका कोई मेडिक्लेम किया हुआ है और आप जनरल वार्ड में अपने बच्चे को एडमिट करा रहे हैं तो आपको कोई भी रीइंबर्समेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि टाटा मेडिकल वो पेपर में साइन करके पॉलिसी वालों को जमा ही नहीं करेगा, क्योंकि उनका यही एक नियम है कि जनरल वार्ड में बाहर से कोई इंश्योरेंस आपको नहीं मिल सकता। जनरल वार्ड में भर्ती करने का ये फ़ायदा होगा कि आपको हॉस्पिटल के ट्रस्ट के तरफ से आपको पैसे की मदद मिल सकती है, आपको प्रधानमंत्री और भी बहुत सारी योजनाओं से आपको मदद मिल सकती है अगर आप जनरल वार्ड में जमा करते हैं तो। अगर आप प्राइवेट में करते हैं तो आप अपने ऑफिस में मेडिक्लेम में रीइंबर्समेंट करवा सकते हैं उस पैसे का। कितना होगा कितना नहीं होगा ये तो आपके ऑफिस के मेडिक्लेम इंश्योरेंस पर डिपेंड करता है, मगर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सूचना मैंने आपको दी है क्योंकि हम लोगों ने इस चीज़ को झेला है। हम लोगों ने पहले उसको जनरल में ही भर्ती करवा दिया था, फिर उसके बाद हमें पता चला कि हमें कुछ पैसा ही नहीं मिलने वाला मेडिकल इंश्योरेंस कंपनी से, फिर हम लोगों ने उसको प्राइवेट में एडमिट करवाया। अब कैंसर का जो इलाज होता है ना, ये टोटल ब्लड कैंसर का इलाज जो होता है ये टोटल बच्चों के केस में ढाई साल का होता है। ढाई साल के बाद पाँच साल का ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है, जिसमें देखा जाता है कि कैंसर वापस आ रहा है कि नहीं, क्योंकि एक ऐसी बीमारी है ना कि बहुत जन का पूरा ट्रीटमेंट हो जाने के बाद भी ये वापस आ जाता है। बहुत बुरा है यार, बहुत बुरा है कैंसर।
उसके बाद वही पाँच साल में बीच बीच में टेस्ट होता रहता है, देखते हैं कि वापस आ रहा है कि नहीं, शरीर का, शरीर कैसे रिएक्ट कर रहा है। तो टोटल आप पकड़ लीजिए कि साढ़े सात साल आपको बहुत ध्यान में रखना है। डॉक्टर ने उसे बहुत ही हाई प्रोटीन खाना खाने को कहा है, जिससे खून बढ़े वो सब चीज़ खाने को कहा है और वायरस से एकदम भी कांटेक्ट में नहीं आना है, क्योंकि ऐसा हो रहा था कि रेगुलर हॉस्पिटल विज़िट करने के चक्कर में कई बच्चों को उसमें कोविड भी हो जा रहा था, जिसमें उसका केमोथेरेपी, कैंसर का जो ट्रीटमेंट होता है उसको हम लोग केमोथेरेपी बोलते हैं, वो भी मिस हो जाता है जब अगर कोविड हो जाए तो चौदह दिन के लिए, क्योंकि आप क्वारंटाइन हो जाते हैं। तीन बार बोन मैरो का टेस्ट होता है। बोन मैरो एक ऐसा टेस्ट है जो कि पीछे पीठ की रीढ़ की हड्डी में सुई को भोंका जाता है और उससे मांस निकाल कर ये देखा जाता है कि ये जो कैंसर का स्टेज है ये कौन से स्टेज पे पहुंचा है, क्या वन में है, टू में है, थ्री में है या फोर में है। कई लोगों के साथ तो ऐसा भी होता है कि केमोथेरेपी लेने के बाद स्टेज वन से सीधा स्टेज टू और स्टेज थ्री पे पहुंच जाता है। तो इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि ये बच्चों के अंदर वायरस कुछ ज़्यादा ही फास्ट मूव करता है, इसीलिए आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। जब भी आपको लगे कोई प्रॉब्लम है तुरंत डॉक्टर को जाके कंसल्ट करें। इसका मेन कारण डॉक्टर ने यही बताया है कि बच्चों में क्रोमोसोम ठीक से बन नहीं पाता आजकल, इसीलिए ये धीरे-धीरे कैंसर का कारण बन जाता है और धीरे-धीरे वो कैंसर में बदल जाता है। इसका कोई आपके व्यवहार से या आपका कोई क्या बोलेंगे उसको, जिस तरह से आप बच्चे को बड़ा कर रहे हैं उससे कुछ लेना देना नहीं है। ये अपने आप ही बच्चों में हो रहा है। बड़ों में ब्लड कैंसर बोल सकते हैं हम लोग, अनहेल्दी लाइफस्टाइल की वजह से हो सकता है, मगर एक नवजात शिशु का अनहेल्दी लाइफस्टाइल कैसे होगा, आप ही बताइए। तो इसीलिए ये अपने आप ही हमारे खाने पीने के तरीके से, माँ जैसे खाना खाती है, जितना हम लोग फास्ट फूड जंक फूड खाते हैं, आजकल सब कुछ नकली है, कुछ भी असली नहीं मिलता हमें। हम लोग वो सब खाना खाने की वजह से शरीर में कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं है हम लोग का, कोई भी तरह का प्रोटीन नहीं जाता है, जिसकी वजह से ही हम लोग धीरे धीरे बीमार होते हैं और जो बच्चे को जन्म देते हैं वो भी धीरे धीरे बीमार होने लगता है। इसीलिए आप अपने बच्चे का बहुत ख्याल रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा घर का ही खाना खिलाइए, शुद्ध भोजन करें, घी का प्रयोग ज़्यादा करें, डेयरी मिल्क ज़्यादा खाइए और अपना ख्याल रखिए और अपनों का भी ख्याल रखिए। अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल है या आपको ऐसा लगता है कि किसी भी बच्चे को ये हेल्प करेगा तो प्लीज़ आप इसको ज़रूर शेयर कीजिए, ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।